उज्जैन दक्षिण विधानसभा सीट से विधायक मोहन यादव अब मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री होने वाले हैं, लेकिन उनका राजनीतिक सफर कैसा रहा है इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। मोहन यादव ने साल उन्नीस सौ चौरासी में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी कि एबीवीपी से अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की। साल 1986 में उन्हें एबीवीपी के विभाग प्रमुख की जिम्मेदारी सौंपी गई। यादव की छवि सड़क पर संघर्ष करने की अधिक मानी जाती है। उनके पिता का नाम पूनम चंद यादव है। अगर उनके शैक्षणिक योग्यता की अगर बात की जाए तो उन्होंने पहले बीएससी किया, फिर एलएलबी किया, उन्होंने एमबीए किया। शायद यही कारण है कि जैसे महत्वपूर्ण पद की जिम्मेदारी सौंपी गई। साल विद्यार्थी परिषद मध्य प्रदेश के सहमंत्री और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य और फिर साल उन्नीस सौ नवासी और 90 के दरमियान में परिषद की प्रदेश इकाई के प्रदेश मंत्री और इसके अलावा अगर बात की जाए साल उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे की तो परिषद के राष्ट्रीय मंत्री बने। और इसी तरह साल 2004 में सिंहस्थ मध्य प्रदेश की केंद्रीय समिति के सदस्य बने। साल 2004 से लेकर साल 2010 के बीच वो उज्जैन विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष बने और इसी दौरान उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा भी दिया गया। और बात की जाए अगर साल 2008 की तो 2008 से लेकर कि वो इस भारत स्काउट एंड गाइड के जिला अध्यक्ष, साल 2011 से 2013 में मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम भोपाल के अध्यक्ष बने। इस दौरान उन्हें कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी। साल 2013 में 14वीं विधानसभा का जब गठन हुआ तो वो यहाँ पर पहली दफा विधायक बनकर पहुंचे। 18 में दूसरी दफा वो विधानसभा सदस्य निर्वाचित हुए और 2 जुलाई तक वो इस पद पर रहे। और इसी तरह अगर बात की जाए 2020 की तो उन्हें उच्च शिक्षा मंत्री का पद 2020 में ही मिला और यहाँ पर उन्होंने अपने दायित्वों का सफलतापूर्वक निर्वहन किया। अब उन्हें सूबे के मुख्यमंत्री के तौर पर बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है। मुख्यमंत्री बनने के बाद अब उनके घर में जश्न का माहौल है, जिसकी तस्वीरें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।